Hello everyone, welcome to my channel. तो आज की इस वीडियो में हम बहुत ही सुंदर सी छोटी बच्ची के लिए फ्रॉक बनाना सिखाएँगे बचे हुए कपड़े से। और इसी कपड़े में मैंने बहुत ही सुंदर सी गाउन बनाई है, आप लोग देख सकते हैं। तो ये गाउन हमने किस तरह से बनाई है तो इसकी मैंने अलग से वीडियो बनाई है, ठीक है। आप चाहे तो उस वीडियो को भी देख सकती हैं। तो यहाँ पर हमारा बचा हुआ अत्तर है और यहाँ पर मैंने कपड़ा लिया है, ठीक है। तो चलिए पहले कटिंग करेंगे। तो अत्तर को हमें कुछ इस तरह से बिछा लेना है फोल्ड करके। फिर हम यहाँ पर क्या करेंगे, ढाई इंच पर निशान लगाएँगे और यहाँ पर आर्मोल की लंबाई भी ढाई इंच रखेंगे, तो यहाँ पर भी निशान लगा देंगे, ठीक है। फिर इस तरह से हमें एक इंच पर आर्मोल की गुलाई कर देना है और लंबाई हमारी छः इंच है चोली की, तो सात इंच पर हमें निशान लगाना है, ठीक है। और यहाँ से सीने की चौड़ाई नापेंगे, तो सीने की चौड़ाई हम यहाँ पर ग्यारह इंच रखेंगे, तो ग्यारह को आधा करेंगे तो साढ़े पाँच इंच पर निशान लगाएँगे और एक इंच का मार्जिन लेंगे। कमर की साइड भी हमें दस इंच पर निशान लगाना है, तो दस के आधे हुए पाँच इंच और एक इंच का सिलाई मार्जिन लेंगे। फिर इस तरह से दोनों निशान को मिला देंगे। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, इसी निशान के ऊपर कटिंग करेंगे, ठीक है। और दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो को लाइक भी कर देना, क्योंकि आप लोग लाइक करना भूल जाते हो, तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना। यहाँ पर देखिए मैंने कटिंग कर लिया है, दूसरी तरफ भी फिटिंग वाला निशान लगा लेते हैं। तो यहाँ पर हमारी कटिंग हो गई है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, कपड़े को लेंगे और घेर की कटिंग करेंगे। तो कपड़े को आप लोग देख सकते हैं हम किस तरह से फोल्ड करेंगे। एक बार हमारा कपड़ा फोल्ड है, फिर हम यहाँ पर इसको क्या करेंगे, दोबारा से फोल्ड करेंगे, ठीक है। कुछ इस तरह से तिरछे में फोल्ड करना है और कपड़े की जो ओपन साइड है वो हमें अपनी तरफ रखनी है, ठीक है। और यहाँ पर हमारी कमर की चौड़ाई पाँच इंच है और एक इंच का हमें मार्जिन लेना है, ठीक है। यहाँ पर सात इंच की लंबाई आ रही है, तो यहाँ पर भी सात इंच पर निशान लगा देंगे और इस तरह से गुलाई करेंगे। कमर की चौड़ाई हमारी पाँच इंच आ रही है, तो छः इंच पर हमें निशान लगाना है, ठीक है। एक इंच का मार्जिन लेंगे, तो इस तरह से सीधी लाइन खींचेंगे। और चोली की लंबाई हमारी सात इंच है, तो सात इंच हमें इंची टेप को ऊपर बढ़ा के रखना है और यहाँ पर पंद्रह इंच पर निशान लगा देंगे, ठीक है। कुछ इस तरह से गुलाई में पंद्रह इंच पर निशान लगाना है और सारे निशान को इस तरह से मिला देंगे। और यहाँ पर हमें एक या डेढ़ इंच का मार्जिन लेना है, तो यहाँ पर भी निशान लगा देंगे। तो हमने यहाँ पर निशान लगा दिया है, इसी निशान के ऊपर हमें कटिंग करना है। यहाँ पर हमारा कपड़ा ज़्यादा है तो यहाँ पर भी कटिंग करेंगे और कमर की तरफ भी कटिंग कर लेते हैं।
तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं हमारी घेर की कटिंग हो गई है। इस तरह से हमने घेर की कटिंग करी है। अब हम यहाँ पर फिर से कपड़े को लेंगे और ऊपर वाली जो चोली है उसकी कटिंग करेंगे। तो कपड़े को हमें इस तरह से बिछा देना है और इसके ऊपर अस्तर वाली चोली को रखेंगे इस तरह से और रखने के बाद हमें कटिंग करना है। जो हमारा मेन कपड़ा है तो उसको ज़्यादा कटिंग करेंगे क्योंकि सिलने के बाद हमें इसको अच्छे से कटिंग कर लेना है। तो यहाँ पर हमारी कटिंग हो गई है और इसी तरीके से मैंने पीछे वाले पल्ले की कटिंग करी है और ये हमारा घेर हो गया है, ठीक है। तो इस तरह से हमारी छोटे बच्चे के लिए फ्रॉक की कटिंग हो गई है और इसकी सिलाई हम अगली वीडियो में दिखाएंगे। तो उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी दबा दें जिससे जो हमारी आने वाली वीडियो है वो आप लोगों को सबसे पहले मिलेगी। तो मैं मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।